Hello, greetings to all of you, welcome to Unacademy. सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और शाम के बज चुके हैं सात और हम लोग एक बार फिर से लाइव आ चुके हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और धमाकेदार सेशन के साथ। भाई साहब, जितने लोग चैनल पे नए हैं फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि आने वाली सभी क्लासेस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। इस वीडियो को सब लोग लाइक कर दें और शेयर कर दें ताकि और भी लोग हमारे साथ इस मुहिम में जुड़ सकें। जय हिंद ऑफिसर्स, आ जाइए, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल, आपके अपने परिवार let's crack defence exam के सबसे धमाकेदार सेशन Express 365 Current Affairs. आज है भाई साहब 18 जनवरी 2022। सभी का बहुत बहुत स्वागत। फटाफट सब लोग जुड़ जाइए और मुझे रिस्पॉन्ड करके बताएं कि कौन-कौन आ चुका है ताकि क्लास को स्टार्ट करने में अब बिल्कुल भी देरी ना की जा सके। ठीक है भाई, सब लोग आ जाइए फटाफट ताकि हम लोग फिर अब ये बेहतरीन सेशन अपना शुरू कर सके। जैसा कि आप जानते हैं भाई साहब, Current Affairs के बगैर पूरी general studies जो है वो अधूरी है। मतलब आप कह सकते हैं कि Current Affairs बिल्कुल जो है ना बेटा वो किंग मेकर का रोल प्ले करता है। जैसे लालू यादव जी कहते हैं ना कि हम बिहार का किंग मेकर हूं, वैसे अब नहीं रहे, वो किसी जमाने में कहा करते थे कि मैं किंग मेकर हूं। अब वो भले किंग मेकर ना रहे हों बिहार के, बट एनीवेज, लेकिन आज भी जो Current Affairs है वो आपके जीएस के सेक्शन का किंग मेकर है। मतलब ये जीएस के सेक्शन में इतना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है कि आपका सिलेक्शन करवा सकता है, ये आपका सिलेक्शन रुकवा सकता है। मतलब इतने क्वेश्चन Current Affairs के एग्जाम में आते हैं कि आपका सेक्शनल कट ऑफ अकेले सिर्फ और सिर्फ Current Affairs पढ़कर निकल सकता है। और होता क्या है कि ये हमने पहले भी प्रूफ किया है, जो CDS OTA का एग्जाम हुआ था 2021 में, जो 14 नवंबर को हुआ था, एक एक क्वेश्चन हमने यहां से आपको उठवा कर दिया था। तो we do not need to prove ourselves, हमने ऑलरेडी खुद को प्रूव कर दिया है। और इस बात के आप लोग खुद साक्षी हैं, बहुत सारे लोग जिन्होंने शानदार तरीके से पेपर अटेम्प्ट किया और अब भारतीय सेना में अफसर बनने के लिए जो है आप पूरी तरह से आगे बढ़ चुके हैं। अब Current Affairs पढ़ने के बेटा हैं दो तरीके। एक तो हमारे वो हैं ट्रेडिशनल बच्चे जो सुबह डेली द हिंदू लेकर बैठते हैं। बेटा हिंदू इज अ शानदार न्यूज़पेपर, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन हिंदू को पढ़ने के लिए चाहिए आपको दिन के 3 घंटे। अब होता यह है कि आपके पास एक दिन में अगर फुल थ्रॉटल पे पढ़ाई कर रहे हो तो 8 से 10 घंटे बहते हैं। अब उसमें से 3 घंटे द हिंदू को दे दिया, जो उसका आरओआई है, जो रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट है, वो अच्छा नहीं है, इसलिए हिंदू को मैं ज्यादा प्रेफर नहीं करता। दूसरे वो बच्चे हैं जो कभी Current Affairs नहीं पढ़ते, अंत में मेरे पास चले आते हैं कि सर Current Affairs पढ़ा दो। अरे भैया मेरे पास कोई रामबाण नहीं है, संजीवनी बूटी नहीं है, घोल के पिला दी तुम्हारा Current Affairs हो गया। भैया Current Affairs is a gradual process, डेली तुम्हें जो है 50 मिनट एक घंटे देने पड़ेंगे, तब जाके तुम्हारा Current Affairs पूरा होगा। लेकिन एक वादा है कि आपने अगर हमसे पढ़ लिया तो एक भी क्वेश्चन एग्जाम में बाहर से नहीं आएगा, चाहे आप CDS OTA का एग्जाम दे रहे हो, CAPF हो, NDA हो, यूपीएससी CSE हो, स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन हो, आपका AFCAT हो, एसएससी हो, any damn exam in the India, आपको Current Affairs करना है और आपका Current Affairs होगा। अगर आप किसी एग्जाम की तैयारी नहीं भी कर रहे हैं तो भी आपको अधिकार है कि देश दुनिया की खबरों से आप पूरी तरह से अवगत रहें। चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। फटाफट सारे लोग लाइक बटन ठोक दें यार, तभी मजा आता है जीवन में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले ये देख सकते हैं हमारा आजकल प्रैक्टिस बैच चल रहा है, सुबह आठ बजे से लेकर रात नौ बजे तक। दिन में आठ क्लासें होती हैं, दो क्लास अमित सर लेते हैं, दो मैं लेता हूं, दो अर्पित सर, दो रोहित ठाकुर सर। टाइमिंग आपको मालूम ही है। इस सैटरडे को महा मैराथन होने वाली है जिसमें अमित सिसोदिया सर सुबह आठ बजे क्लास लेने वाले हैं। मैंने ऑलरेडी ये मैराथन ले ली जिसमें नवंबर 2021 का Current Affairs मैंने आपको पूरा पढ़ा दिया है। उम्मीद करता हूं कि आप सबने क्लास को एंजॉय किया होगा। अब देखो बेटा, मैं अपने बारे में आप लोगों को थोड़ा सा बता दूं। मेरा नाम है Quasif Ansari. टीचिंग एक्सपीरियंस मेरा हो चुका है दस साल से ज्यादा। मैं हूं one of the top educators Unacademy plus पर। दो लाख से ज्यादा बच्चे पढ़ाए हैं। मुझे ट्रूप्स ऑफ जीनियसेस का अवार्ड अनअकैडमी से मिल चुका है। आप मुझे अनअकैडमी पे फॉलो कर सकते हैं। जीएस का कोई भी सब्जेक्ट पढ़ना हो, polity, history, geography, economy, current affair, miscellaneous, सब कुछ मैं पढ़ाता हूं। और याद रखिएगा कि मैं रिटन एग्जाम स्पेशलिस्ट हूं। अगर आप मुझसे पढ़ते हैं और जैसा मैं कहता हूं वैसा करते हैं, रिटन एग्जाम निकलेगा, कोई ताकत आपको नहीं रोक सकती। आप बेटा जो है ना डंडे उखाड़कर झंडे गाड़ाएंगे, इतना वादा है मेरा, ठीक है आपसे। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है क्यू एंड ए अकेडमी, ये इसका लिंक है, इसके साथ जुड़ जाइए। अपडेट्स, नोटिफिकेशन, पीडीएफ सब यहीं मिलते हैं। कहते हैं कि एग्जाम में पढ़ना जितना जरूरी है उतना एग्जाम के माहौल में रहना जरूरी है, और ये टेलीग्राम चैनल आपको एग्जाम के माहौल के साथ जोड़े रखेगा। So let's crack CDS, AFCAT, CAPF with India's largest learning platform Unacademy. यहां पर daily live classes, structured session plan, unlimited practice, unlimited access, India के टॉप एजुकेटर्स मिलते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है, अनअकैडमी की लर्निंग ऐप को डाउनलोड करना है। मैंडेटरी है सभी के लिए जो एग्जाम की तैयारी करते हैं। वैसे मैं आपको बता दूं कि अनअकैडमी बहुत सारी कैटेगरीज में है, आने वाले समय में आपको हमारी और भी कैटेगरीज मिल सकती हैं। ये देखिए बेटा, छोड़ो कल की बातें और कल की बात पुरानी, नए दौर में लिखेंगे हम मिलकर नई कहानी। तो 2022 के जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं आपके लिए इंडियन पॉलिटी का बैच मेरा शुरू हुआ है। आप चाहें तो इसे ज्वाइन कर सकते हैं। आप प्लस सब्सक्रिप्शन लें या आइकॉनिक लें। आइकॉनिक पे थोड़े ज्यादा फायदे होते हैं, जैसे वहां पर लाइव क्लास में प्रायोरिटी मिलती है आपको, वहां पर आपको जो है डाउट क्लियरेंस में प्रायोरिटी मिलती है। चाहे आप प्लस ले चाहे आइकॉनिक ले, बेस्ट सब्सक्रिप्शन ट्वेल्व मंथ्स का होता है, जिसके लिए आप मेरा कोड इस्तेमाल कर सकते हैं क्यू ए लाइव।
इसका इस्तेमाल करते ही आपको मिलेगा टेन परसेंट का इंस्टेंट डिस्काउंट। ठीक है, चलो भाई सब टाइम हो चुका है, लेट्स स्टार्ट द सेशन। सारे लोग सेशन को लाइक जरूर दबा दें, क्योंकि लाइक बटन ही एकमात्र तरीका है जिससे मैं आपके साथ जुड़ पाता हूं। मैं आपको देख तो पा नहीं रहा हूं, लेकिन जब आप लाइक बटन दबाते हैं तो मुझे लगता है कि मैं आपके साथ जुड़ा हूं। इस सेशन को सब लोग शेयर कर दें, व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, जो भी सोशल मीडिया आप इस्तेमाल करते हैं वहां शेयर कर दें और मुझे हरी झंडी दिखा दें कि सर सेशन स्टार्ट किया जाए, आज की शानदार खबरें शुरू करते हैं। मजा आना आ जाए तो बोलना भाई साहब, क्या बात है, बहुत बढ़िया। ओके ठीक है बेटा, कुशाग्र कपूर, बिल्कुल आप द हिंदू को 45 मिनट में पढ़ सकते हैं, लेकिन उसको डेवलप करने के लिए आपको एक साल समय लगेगा, तो एक साल समय तो है नहीं तुम्हारे पास, ठीक है, तो कोई परेशानी नहीं है। Let's begin the session now. Okay very good, let's begin. तो देखिए पहली खबर आ रही है भाई साहब, बहुत बड़ी खबर आ रही है। तो chief of army staff commendation in news, defence and security से आ रहा है। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का जो कमेंडेशन है, सोर्स आप देख सकते हैं, द हिंदू की खबर है आज। तो Virat, Dharmi and Heena gets army chiefs pat, बहुत बढ़िया। तो अब होता क्या है बेटा कि आर्मी जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है हमारे, जिनका नाम है जनरल एम एम नरावने साहब, ठीक है, तो जनरल एम एम नरावने साहब का एक कमेंडेशन होता है, ये एग्जाम्पलरी सर्विसेज के लिए दिया जाता है। तो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का जो कमेंडेशन है इस बार तीन लोग को मिला है, जिसमें कि याद रखिएगा थ्री एनिमल्स हैं जिन्होंने सेना में जो है एग्जाम्पलरी सर्विसेज दी हैं। ऑब्वियस सी बात है बेटा, सेना में जो है घोड़े हो गए या हमारे डॉग्स वगैरह हो गए, उनका एक बहुत बड़ा रोल होता है, याद रखिएगा। तो अच्छी सर्विसेज के लिए उन्हें भी अवार्ड्स दिए जाते हैं। और इस बार चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का जो कमेंडेशन है वो तीन को मिला है, आइए देखते हैं, जिसमें एक घोड़ा और दो डॉग शामिल हैं। ये देखिएगा, तो Virat, Dharmi and Heena were awarded the Chief of Army Staff Commendation on the eve of Army Day on January 15 for their exemplary services, याद रखिएगा, ठीक है। तो अब इनको अवार्ड की घोषणा हुई थी, लेकिन आज दिया गया है अवार्ड, इसलिए ये खबर थी। तो इंडियन आर्मी डे आपको मालूम है कि 15 जनवरी को मनाया जाता है, जो ऑलरेडी सेलिब्रेट हो चुका है, लेकिन अब ये अवार्ड्स आज दिए गए हैं और ये अवार्ड मिले हैं बेटा विराट, धर्मी और हीना को। तो chief of army staff commendation जो है इंडियन आर्मी डे पर जो है 15 जनवरी को जो हो चुका है ये दिया गया है। अब आप पूछेंगे सर विराट, धर्मी और हीना हैं कौन? तो बेटा बेसिकली ये एक हॉर्स और दो डॉग्स हैं, याद रखिएगा, ठीक है। तो ये देखिएगा, on 15 January 1949 field marshal K M Cariappa, who was an lieutenant general, took over as the first chief of Indian commander in chief from General Sir Francis Bucher, the last British person to hold that post, याद रखिएगा। सो आपको मालूम है कि 15 जनवरी ही हमारे देश में क्यों इंडियन आर्मी डे मनाया जाता है, क्योंकि 15 जनवरी के दिन 1949 को हमारे देश में फील्ड मार्शल के एम करियप्पा साहब जो हैं देश के पहले कमांडिंग इन चीफ बने थे, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हमारे देश में बनाए गए थे, याद रखिएगा, ठीक है।
तो Virat is a horse with a president's bodyguard while Darmi and Hina are army dogs, ठीक है। तो विराट जो है बेटा एक हॉर्स है। आपको मालूम है कि हमारे जो राष्ट्रपति महोदय होते हैं, देश के प्रेसिडेंट होते हैं, उनकी सिक्योरिटी एसपीजी और एनएसजी द्वारा नहीं की जाती है। हमारे देश के राष्ट्रपति की सिक्योरिटी जो है वो पीबीजी द्वारा की जाती है। कैवेलरी यूनिट है भारतीय सेना की, याद रखिएगा। कैवेलरी मतलब घुड़सवार यूनिट है, ठीक है। तो उसका एक घोड़ा है जिसका नाम है विराट, उसको दिया गया है। और इसके अलावा डर्मी और हीना जो है ये आर्मी डॉग्स हैं, इनको भी ये चीफ ऑफ आर्मी का कमेंडेशन मिला है। तो Virat a Hanoverian breed was issued the PBG on September 12 2020। He performed his duties as the commandant charger for over a decade and awed spectators including foreign dignitaries with its trademark pose and confidence, and officials said. The army has eight different traits of dogs. अब आर्मी के जो डॉग्स होते हैं वो अलग-अलग कामों में इस्तेमाल होते हैं, जैसे ट्रैकर है, गार्ड है, माइन डिटेक्टर है, एक्सप्लोजिव डिटेक्शन है, इन्फेंट्री पेट्रोल है, एवलांच रेस्क्यू ऑपरेशंस है, सर्च एंड रेस्क्यू है, assault and narcotic detection. So Dermi was presented into service for a search and rescue operation at a post of Siachen Glacier on पंद्रह पच्चीस अप्रैल लास्ट ईयर। तो डर्मी को जो है बेटा सेना में रखा गया था सियाचिन ग्लेशियर पे रेस्क्यू ऑपरेशंस के लिए अप्रैल 25 को लास्ट ईयर में। Hina a Labrador retriever is a tracker aged 5 years and highly loyal, even tempered, intelligent, obedient and exceptionally reliable. तो अब आप देख सकते हैं कि इसमें जो विराट है वो हॉर्स है जो प्रेसिडेंशियल बॉडीगार्ड्स के सेना में शामिल है। दूसरी चीज जो यहां पर, यहां पर डर्मी है वो बेसिकली एक सर्च ऑपरेशंस के लिए काम आता है, और यहां पर जो हीना है वो बेसिकली एक ट्रैकर है, याद रखिएगा, ठीक है। तो यहां पर जो है विराट, डर्मी और हीना, कृपया करके नाम याद रखिएगा। यूपीएससी इस तरह से क्वेश्चन नहीं पूछता है कि recently heard in news Virat, Dermi और हीना ये कौन है, तो इन्हें बेटा प्रेसिडेंशियल रिकमेंडेशन, इनको जो है chief of army staff recommendations दिया गया है। बहुत बढ़िया, वेरी गुड, सब लोग आ जाइए, बहुत बढ़िया। ओके, दूसरी खबर है पंडित बिरजू महाराज। भाई साहब इनके बारे में तो कौन नहीं जानता है हमारे देश में। Pandit Birju Maharaj legendary Kathak dancer dies at 83। भाई साहब लीजेंडरी डांसर भाई साहब पंडित बिरजू महाराज एक्सपोनेंट थे बेटा कथक में। अब बहुत सारे लोगों को यह कंफ्यूजन है कि कथक जो है वो क्लासिकल डांस कहां से ओरिजिनेट हुआ है। 90% लोग भारत में कह देंगे Kathak is originated from Kerala, बिल्कुल गलत है। Kathak has an origination from Awadh, Lucknow, जो नवाब्स थे उन्होंने इसका इंट्रोडक्शन किया था। तो पंडित बिरजू महाराज लखनऊ घराने से आते हैं, बहुत ही फेमस जो है कथक डांसर थे, इनकी डेथ हो गई है। रेस्ट इन पीस सर। हमें बेटा ऐसे लोगों को सैल्यूट करना चाहिए, पंडित बिरजू महाराज जैसे लोग। इन लोगों ने बेटा they are the real heroes of the country, मतलब इन्होंने क्लासिकल डांस को एक नया स्वरूप दिया है और इसके वजह से इन्हें बहुत सारे नेशनल अवार्ड्स भी सम्मानित किया गया था। तो पंडित बिरजू महाराज साहब की डेथ हो गई है, तो रेस्ट इन पीस सर। याद रखिएगा, आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है कि पंडित बिरजू महाराज कौन से डांस के लिए मशहूर थे, तो कथक के लिए। दूसरा क्वेश्चन यह भी पूछा जा सकता है कि इन्हें जो है कौन से घराने से बिलोंग करते थे, लखनऊ घराना से बिलोंग करते थे। तीसरा खबर यह आ सकता है कि इनको नेशनल अवार्ड्स कौन-कौन से मिले हैं। तो आइए देखते हैं। तो आप देख सकते हैं the prime minister Narendra Modi has expressed deep grief over the passing of the legendary Kathak dancer Pandit Birju Maharaj. So Pandit Birju Maharaj बेटा अब हमारे बीच नहीं रहे। He was a one of the very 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 famous and internationally reputed Kathak dancer Pandit Birju Maharaj. अब इनके बारे में आप देख सकते हैं तो 1964 में संगीत, संगीत नाटक अकेडमी अवार्ड भी इन्हें मिल चुका है। 1986 में पद्मा विभूषण मिला है। 1986 में नृत्य चूड़ामणि अवार्ड है। 1987 में कालिदास सम्मान है। 2002 में लता मंगेशकर पुरस्कार है और राजीव गांधी नेशनल सद्भावना अवार्ड है। इसके अलावा आप देख सकते हैं इन्हें पद्म विभूषण मिला है। सो पद्म विभूषण, देखो पद्म श्री, पद्म भूषण, पद्म विभूषण, तो Padma Vibhushan second highest civilian award होता है। जो सबसे बड़ा अवार्ड है वो तो भारत रत्न है, जो हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है। जो सेकंड नंबर पे है वो पद्म विभूषण है और इन्हें जो है 1986 में जो सबसे बड़ा अवार्ड है पद्म विभूषण वो ऑलरेडी मिल चुका है, बस भारत रत्न नहीं मिला है अनफॉर्चुनेटली। वो भी हो सकता है कुछ समय और रहते हैं हमारे बीच तो इन्हें मिल जाता। वैसे अभी भी, आ, पॉस्ट्यूमेटली भी मिलता है, मरने के बाद भी, मरणोपरांत भी दिया जाता है, तो बहुत सारे अवार्ड्स इन्हें जीते हैं, ठीक है। So Pandit Birju Maharaj, better known simply as Birju, was an Indian dancer, composer, singer and exponent of the Lucknow Kalka Bindadin Gharana of Kathak dance in India, याद रखिएगा, ठीक है। लखनऊ कालका बिंदादिन घराना, तो कालका बिंदादिन घराना जो लखनऊ में है उससे आते हैं। आपको मालूम है बहुत सारे घराने हैं, जैसे बनारस घराना है, बहुत सारे घराने भी होते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। He was descendant of the Maharaj family of Kathak dancers, which include his two uncles Shambhu Maharaj and Lachhu Maharaj and his father and guru Achhan Maharaj. तो आप देख सकते हैं ये पूरी जो फैमिली है वो कथक से जुड़ी है। इनके दो अंकल्स बहुत ही फेमस डांसर रह चुके हैं, जिसमें शंभू महाराज और लच्छू महाराज, और इनके फादर जिनका नाम है Achhan Maharaj. He also practiced Hindustani classical music and was a vocalist. After working along with his uncle Shambhu Maharaj at Bharatiya Kala Kendra, later at Kathak Kendra, New Delhi, he remained head of the latter for several years till his retirement 1998 when he opened his own dance school Kalashram also in Delhi. तो इनका बेटा एक बहुत ही फेमस डांस स्कूल भी है, आपने सुना होगा कलाश्रम, जो कि दिल्ली में स्थित है, याद रखिएगा। सो पंडित बिरजू महाराज बेटा हमारे बीच नहीं रहे। I hope it is clear to all of you, ठीक है। Rest in peace sir, we all are proud of you. हम सब और हमारे सारे स्टूडेंट्स और हमारे सारे परिवारों को आपके ऊपर नाज है। You are the real heroes of the country. बेटा टीवी पर जो नाच करते हैं ना डांसर, वो बेटा कलाकार हैं। These are the real heroes of the country. इनको हमें जो है सैल्यूट करना चाहिए। These are the people whom we should be proud of, ठीक है बेटा, हम सबको इन पे नाज होना चाहिए। बहुत बढ़िया, चलिए आगे बढ़ते हैं। तीसरी खबर है State of the world special address, क्या बात है, इकोनॉमी से जुड़ा क्वेश्चन है। तो prime minister Narendra Modi to deliver state of the world's address at World Economic Forum Davos agenda today. भाई आपको मालूम है कि हमारे जो ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर हैं श्री नरेंद्र मोदी साहब, वो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, आपको मालूम होगा World Economic Forum is non for profit organisation है जो कि डावोस स्विट्जरलैंड में स्थित है, याद रखिएगा। सो डावोस स्विट्जरलैंड में स्थित है आपका वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, बहुत इंपॉर्टेंट है, दुनिया की बहुत important reports World Economic Forum द्वारा दी जाती हैं। आपने देखा होगा कि हमारे देश के honourable prime minister Shri Narendra Modi ji ने वहां पर एक बहुत अच्छा एड्रेस दिया है जिसे state of the world special address कहा गया है, जिसमें उन्होंने हमारे देश में क्या-क्या चीजें हो रही हैं और क्या-क्या चीजें होने वाली हैं उस पर एक एड्रेस दिया है, जिसमें उन्होंने हमारे देश की जो चीजें हैं, हमारे देश के जो आ, मतलब अचीवमेंट्स हैं उसके बारे में उन्होंने बताया है। आइए देखते हैं क्या उन्होंने बताया है, ठीक है, आइए देखते हैं। <clears throat> तो prime minister Narendra Modi delivered state of the world special address at the World Economic Forum Davos agenda, याद रखिएगा। सो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का डावोस एजेंडा में ये देख सकते हैं, Davos agenda virtual event offers the first global platform of 2022 for world leaders to come together to share their visions on a year ahead, याद रखिएगा। तो इस बार वैसे तो हर बार ये मीटिंग जो है बेटा वो स्विट्जरलैंड के डावोस में होती है, लेकिन इस बार कोविड नाइनटीन पैंडेमिक की वजह से ये मीटिंग जो है वो वर्चुअल फॉर्म में हुई है, याद रखिएगा। तो ये मीटिंग इस बार वर्चुअल फॉर्म में हुई है और हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो मीटिंग को एड्रेस किया है वो वर्चुअल फॉर्म में ही किया है। आइए बताते हैं उन्होंने क्या बताया है। तो prime minister said that today India is providing record number of software engineers, more than 50 lakh software developers are working in India. क्या बात है भाई साहब। तो ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ने साहब बताया है कि दुनिया में सबसे बड़ी जो बेटा भीड़ है सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स की वो हमारे भारत में है, और इस समय भारत में 50 लाख सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स हैं, 50 lakh software engineers are working in India. अबे भैया हमारे देश में गली गली में सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स घूम रहे हैं, तो 50 लाख सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स हैं, तो गली गली में बेटा सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैं। विदेशों में आप चले जाइए, आपको दूर दूर तक लोग जो है सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स नहीं मिलते हैं। हमारे यहाँ हर गली हर मोहल्ले में सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स हैं। तो 50 लाख सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स हैं भारत में। As compare to more, as compare to mere 100 startups in 2014, India has more than 60,000 startups today, out of which 80 are unicorn and more than 40 unicorns emerged in 2021। अब आप यहां पर देखिएगा, अब आपको यह भी मालूम है कि हमारे देश में 16 जनवरी को नेशनल स्टार्टअप डे सेलिब्रेट किया जा रहा है। आपको मालूम है कि हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर का एक सपना है जिसे आत्मनिर्भर भारत कहा गया है, और उनका कहना है कि आत्मनिर्भर भारत तभी बनेगा जब स्टार्टअप कल्चर्स को प्रमोशन मिलेगा। तो उन्होंने बताया कि 2014 में भारत में सिर्फ सौ, सौ, सौ स्टार्टअप कंपनीज थी।
जिसमें से इस समय हमारे भारत में करीब साठ हजार स्टार्टअप कंपनीज हैं, जिसमें से याद रखिएगा कि 80 यूनिकॉर्न हैं, जिसमें से अभी 40 जो 2021 में ही बनी हैं। तो आप देख सकते हैं यूनिकॉर्न स्टार्टअप्स भी हैं जो कि बिलियन डॉलर स्टार्टअप्स हो चुके हैं। हालांकि यह भी सच्चाई है कि 90% स्टार्टअप्स बंद भी हो गए हैं। एनीवेज, तो यहां पर यह है कि 100 स्टार्टअप्स जो भारत में 2014 में थे, वो स्टार्टअप्स हमारे देश में इस समय 2021 के अनुसार करीब 60,000 हैं, जिसमें से 80 स्टार्टअप्स हमारे देश में जो हैं वो यूनिकॉर्न स्टार्टअप्स हो चुके हैं, जिसमें से 40 2021 में बने हैं, याद रखिएगा, ठीक है। हाँ जी। He also talked about India's huge, safe and successful digital payment platforms and informed that the last month itself more than 4.4 billion transaction took place through the UPI. क्या बात है भाई साहब। अब इन्होंने यह भी बताया कि भारत किस तरह से जो है डिजिटल इंडिया को स्वीकार कर रहा है और पिछले साल, मतलब इन्होंने बताया है कि लास्ट मंथ, मतलब दिसंबर की अगर से बात करें तो दिसंबर में एक महीने में भारत में डिजिटल ट्रांजैक्शन जो है वो 4.4 बिलियंस के आसपास हुए हैं। मतलब दिस इज ह्यूज नंबर भाई साहब, ह्यूज है, बहुत बड़ा नंबर है। तो 4.4 बिलियन डिजिटल ट्रांजैक्शन ये दिखा रहा है कि भारत में किस तरह से लोग डिजिटल पेमेंट्स को स्वीकार कर रहे हैं और किस तरह से डिजिटल इंडिया भारत के जड़ों में पेनिट्रेट हो रहा है, ठीक है। India has deregulated areas like drone, space, geospatial mapping and has brought reforms in the outdated telecom regulations related with IT and BPO sectors. The week-long virtual event taking place on the World Economic Forum website and social media channels will feature heads of the state and government, CEOs and other leaders. The World Economic Forum, Swiss non-profit organization established in 1971, based in Geneva, Switzerland, याद रखिएगा, ठीक है। तो इसकी शुरुआत 1971 में हुई थी। तो हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब ने वहां बहुत कुछ बताया है। हालांकि जो चीजें अभी आगे भी मैं आपको बता रहा हूं कि जो बताएंगे वो क्लाइमेट चेंज को लेकर, जो भारत सीओपी 26 में ग्लासगो में बहुत बड़ी-बड़ी चीजें बताकर आया है क्लाइमेट चेंज को लेकर, किस तरह से भारत काम कर रहा है और किस तरह से हम कार्बन न्यूट्रल इकोनॉमी बनने की भी कोशिश कर रहे हैं, इसके बारे में भी जरूर जिक्र होगा, उम्मीद करता हूं। बहुत बढ़िया, तो तीन खबरें हमारी हो गई, बहुत बढ़िया, शाबाश। आगे बढ़ते हैं। ओपन डेटा वीक, हाँ जी, ये देखिएगा, तो न्यूज नंबर 4 है, open data week context economy से आ रहा है। आजादी का Amrit Mahotsav, open data week conducts on 17 से 21 जनवरी, aims to show benefits like efficiency and economic growth. Source ये देख सकते हैं, काफी इंपॉर्टेंट है। अब हो क्या रहा है कि आपको मालूम है भाई साहब कि हमारे देश में इस समय 75 इयर्स ऑफ इंडिपेंडेंस को सेलिब्रेट किया जा रहा है। ये पूरा साल जो है, जिसे बेटा हम आजादी का अमृत महोत्सव कह रहे हैं। अब आपको मालूम है कि इस समय हमारे देश में एक और बहुत बड़ी चीज चल रही है जिसका नाम है smart city mission. Smart cities हमारे देश में बननी है 100 से ज्यादा। अब होता क्या है कि सरकार तो अपने तरफ से कोशिश कर रही है कि हम किस तरह से भारत में स्मार्ट सिटीज को डेवलप करें, लेकिन उसके लिए सिटीजन पार्टिसिपेशन भी बहुत ज्यादा जरूरी है। इसके लिए सरकार ने ओपन डेटा वीक अनाउंस किया है 17 से 21 जनवरी।
जिसमें जो है स्मार्ट सिटीज मिशंस को आगे बढ़ाने की बात की है Ministry of Housing and Urban Affairs की तरफ से। आइए देखते हैं इसमें क्या है, ठीक है। तो Ministry of Housing and Urban Affairs announce the initiation of Open Data Week to encourage adoption of open data and promote innovation across India's urban ecosystem, याद रखिएगा, ठीक है। So Ministry of Housing and Urban Affairs, जिसे महुआ कहते हैं, announce the initiation of Open Data Week to encourage adoption of open data and promote innovation across India's urban ecosystem. मतलब भारत का जो अर्बन इकोसिस्टम है उसमें इनोवेशन को प्रमोट करने के लिए ओपन डेटा वीक की शुरुआत की है Ministry of Housing Urban Affairs ने। Leading up to the Azadi Ka Amrit Mahotsav Smart Cities Smart Urbanization Conference scheduled to be held in Surat during February 2022, the Open Data Week is a part of series of pre-event initiatives being undertaken by Mahua to promote awareness and use of open data. अब होता क्या है समझो, आजादी के अमृत महोत्सव के तहत हमारे देश में smart city smart urbanization conference फरवरी में सूरत में होगी। उससे पहले सरकार ने ओपन डेटा वीक को शुरुआत किया है ताकि इसके प्रति अवेयरनेस बढ़ाई जा सके। It will be conducted during third week of January 17 से 22। Okay, the event will see participation from all 100 smart cities that will be publishing high quality data sets and their data blocks on the smart cities open data portal, याद रखिएगा, ठीक है। तो ये एक हमारे देश में एक इनोवेशन को बढ़ावा देने के लिए अगले महीने आपको मालूम है फरवरी में गुजरात के सूरत शहर में ये बहुत ही फेमस जो है स्मार्ट सिटी और स्मार्ट अर्बनाइजेशन कॉन्फ्रेंस होने वाली। उससे पहले सरकार ने निकाला है ताकि अर्बन इकोसिस्टम में जो है थोड़ा सा हमें इनोवेशन मिल सके। बहुत बढ़िया। अगली तो आजादी का अमृत महोत्सव is an initiative of Government of India to celebrate and commemorate the 75 years of progressive India and the glorious history of its people, culture and achievement. तो आपको मालूम है ये पूरा साल हमारे देश में आजादी का अमृत महोत्सव मनाया जाएगा। बहुत ही बढ़िया, क्या बात है। अगली खबर और इंपॉर्टेंट है, न्यूज नंबर 5, ये देखिएगा शांता देवी इन न्यूज, भाई बहुत इंपॉर्टेंट है, person in news, social issues. तो पद्मश्री अवार्डी शांति देवी, ये देखिएगा Shanti Devi passes away, PM Modi expresses grief. तो बेटा देखिए एक और हानि हुई है, एक और नुकसान हुआ है हमारे साथ और कोई और हमें छोड़ के चला गया है, शांति देवी। वैसे एनीवेज एक दुनिया का एक बहुत बड़ा सत्य है जिसे कहते हैं बेटा मौत। मौत एक ऐसा सत्य है जो अटल है, जिसको बदला नहीं जा सकता है। मतलब जो इस दुनिया में आया है उसको इस दुनिया से अलविदा कहना है। हाँ, वो बात अलग है कि इतिहास के आपको याद रखे, ये इंपॉर्टेंट चीज है। कहते हैं ना दुनिया में बिलियंस ऑफ लोग, बिलियंस एंड ट्रिलियंस ऑफ लोग पैदा हो चुके हैं, लेकिन इतिहास जो है ना बेटा वो कुछ ही लोग को याद रखता है। तो किसी ने बहुत खूब कहा था कि भाई साहब माई बर्थ, हाँ जी, my birth can be an ordinary. किसी ने बड़ी अच्छी खूबसूरत बात कही थी कि मेरा जन्म साधारण हो सकता है, by but my death should be an history. तो मेरा जन्म जो है साधारण हो सकता है, लेकिन मेरी मौत इतिहास बननी चाहिए। तो my birth can be an ordinary but death should be an history. तो ये एक बड़ी अच्छी चीज कही किसी ने। तो यहां पर एक नाम आता है शांति देवी, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आइए देखते हैं। तो prime minister Narendra Modi condoled the demise of social worker and Padmashri awardee Shanti Devi who passed away at her residence in Gunupur in Rayagada district of Orissa. ठीक है बेटा, तो शांति देवी जी आप देख सकते हैं अभी रिसेंटली इन्हें जो है पद्मश्री मिला था, जो कि फोर्थ हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है। इन्हें हमारे देश के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद साहब ने प्रेजेंट किया था। इनकी जो है इनके घर पर डेथ हो जाती है गुनुपुर में, जो कि रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट ऑफ उड़ीसा में स्थित है। ठीक है, तो Padmashri is the fourth highest civilian award, सबको मालूम है, याद रखिएगा। ठीक है, रिपब्लिक डे पे दिया जाता है। Shanti Devi, also known as the Lugdi Devi, received the prestigious Padma Shri award from president on 9 नवंबर 2021, याद रखिएगा। She had an immense contribution towards restoring peace in Maoist affected areas of the state. She was spearheading the voluntary organization Seva Samaj. होता क्या है कि आपको मालूम है कि उड़ीसा के बहुत सारे जिले जो हैं वो मॉइस्ट इन्फेक्टेड हैं, मतलब ये जो बेटा माओवादी हैं और नक्सलवादी हैं उनसे इन्फेक्टेड हैं जिले। तो उनको रोकने के लिए इन्होंने जो है एक ऑर्गेनाइजेशन शुरू किया था, इसका नाम था सेवा समाज। और वहां पर उड़ीसा में उन जो मॉइस्ट इफेक्टेड जिले हैं उनमें पीस को बढ़ाने की कोशिश कर रही थी, शांति बहाल करने की। At the age of 17 she got married to Ratan Das, a Gandhian, and shifted to Koraput. She started a social work by founding an ashram at Garbapalli in Rayagada district and worked for the development and education of tribal girls. Later, she shifted to Gunupur and founded Seva Samaj Ashram to provide education to tribal girls. ठीक है, सो बेटा ये हैं, देखिए असली लोग ये हैं, इन्होंने कितने काम किए हैं। तो ट्राइबल बच्चे जिनका कोई ध्यान नहीं देता है, उन जैसे लोगों को ये पढ़ाते हैं। मतलब ये वो हीरोज हैं जिनको हम सामने कभी देखते ही नहीं है। मतलब ये कहते हैं ना, हमेशा बैक स्टेज पे काम करते हैं, पीछे काम करते हैं, कोई इनको नहीं देखता है, कोई इनको जानता नहीं है। जब ये सामने आते हैं, जब अवार्ड्स मिलते हैं, हम दो लाइनें इनके बारे में पढ़ देते हैं और हम खुश हो जाते हैं। वैसे ये मैं भी जस्टिस नहीं कर रहा हूं बेटा, फैक्ट बताऊं तो ऐसी महान हस्ती को हम पांच मिनट देते हैं, खुश हो लेते हैं, उनके बारे में दो चार चीजें बता करके आपको उनके जाने पर हम थोड़ा सा दुख व्यक्त कर लेते हैं, लेकिन इतना काफी नहीं है। जो इंसान अपने जीवन के आधे ज्यादा समय को समाज के उत्थान के लिए लगा दे, जो इंसान समाज के विकास के लिए काम करे, जो ट्राइबल्स के लिए काम कर रहा है, उसके लिए हम पांच मिनट देते हैं। ये बहुत अच्छी बात तो नहीं है, but anyways let's move forward. पांच खबरें हमारी हो गई, ठीक है। चलिए भाई, एक बार यार पांच खबरें तो हो गई हमारी। राय रेस्ट इन पीस मैम। एक बार सारे लोग फिर से लाइक बटन को शूट कर दें यार, जानते हो यार मुझे लाइक बटन से बड़ा प्यार है। अभी तक सिर्फ 94 लाइक हुए हैं, 100 नहीं हुए भैया। एक बार 100 पार होना चाहिए भाई। देखो हंड्रेड पार होना चाहिए, अब तो आप कर ही दोगे, मुझे मालूम है। हमारे बच्चे जो हैं एक बार में करते हैं चीजें। अभी देखो मैंने बोला है हंड्रेड पार करा के दिखाएंगे। बहुत बढ़िया, शाबाश, रेस्ट इन पीस मैम। भाई साहब एक बड़ी खबर आ रही है, एक बड़ी खबर आ रही है, ये मुझे लगता है एग्जाम में पूछी जा सकती है इस डेफिनेशन के साथ से। तो इस डेफिनेशन के साथ पूछी जा सकती है एग्जाम में। इसका नाम है बेटा the great resignation in news. क्या बात है भाई साहब। तो ग्रेट रेजिग्नेशन इकोनॉमी से कंटेक्स्ट आ रहा है द इंडियन एक्सप्रेस से। What is the great resignation and what can be done to arrest it? क्या बात है भाई साहब। कोविड नाइनटीन ने इस दुनिया को तबाह किया, इसमें कोई शक नहीं है। कोविड नाइनटीन पैंडेमिक भाई साहब देखो, लोग जो हैं परेशान हैं, पूरी दुनिया में परेशान हैं। बहुत सारे लोग इसलिए परेशान हैं कि भाई उनको जो है वर्क फ्रॉम होम दे दिया गया और उनसे बहुत काम कराया जा रहा है। एनीवेज, तो हुआ यह कि ग्रेट रेजिग्नेशन अमेरिका में आज तक इतिहास में कभी ऐसा नहीं हुआ। अमेरिका में आपने द ग्रेट डिप्रेशन सुना होगा, द ग्रेट रिसेशन सुना होगा, लेकिन अब ये एक नई चीज आई है ग्रेट रेजिग्नेशन। अमेरिका में पिछले एक साल में लोगों ने भर भर के रेजिग्नेशन दिया है। सो लोगों ने भर भर के रेजिग्नेशन दिया है अमेरिका में और लोग काम नहीं करना चाहते हैं। आप जानते हैं कि दुनिया में one of the top countries है अमेरिका, जहां पर कोविड नाइनटीन का सबसे बड़ा इफेक्ट देखने को मिला है, जहां पर बहुत मौतें भी हुई हैं। हालांकि यह भी आप कह सकते हैं कि अमेरिका में टेस्टिंग फैसिलिटीज बहुत अच्छी हैं, इसलिए वहां पर हमें ज्यादा दिखाई दे रहा है कि हाँ भैया कोविड है। भारत में टेस्टिंग फैसिलिटीज इतनी स्ट्रांग नहीं है, अदरवाइज हमारे देश में भी इसका एक्सप्लोजन दिखाई दे सकता है, याद रखिएगा, ठीक है। हाँ जी, जय किशन कश्यप साहब क्या पूछ रहे हो मेरा भैया? हाँ जी, चलिए देखते हैं। तो in 2020 resignation rates across the US plummeted due to the fear and uncertainty caused by the pandemic. ये देखिएगा, सो 2020 का रिपोर्ट आया है, resignation rates across the US plummeted due to the fear of uncertainty caused by the pandemic. तो बेटा पैंडेमिक ने जो है एक चीज तो की है हमारे जीवन में, पैंडेमिक जो कोविड नाइनटीन का, उसने एक चीज जरूर करी है, हमारे दिमाग में एक अनसर्टेनिटी पैदा की है। आज की तारीख में हम जो हैं दो महीने आगे का प्लान अपने जीवन में नहीं बना सकते, क्योंकि जीवन बहुत अनसर्टेन है, कोई कब चला जाए ये भी किसी को नहीं मालूम है आजकल, और आगे दो महीने बाद क्या हो जाए वो भी किसी को नहीं मालूम। तो किसी ने क्लियर कट सिनेरियो देखा ही नहीं है कि आने वाले समय में क्या हो रहा है। तो लोग अमेरिका में बहुत अनसर्टेन हैं और इस वजह से रेजिग्नेशंस बहुत सारे हुए हैं। वैसे आप कहोगे सर रेजिग्नेशन देने से तो इंसान जो है अपनी जॉब छोड़ जाएगी, लेकिन बेटा भा-, भारत और अमेरिका में एक फर्क है, वहां पर लोग नौकरी छोड़कर भी इतने परेशान नहीं होते हैं। हमारे देश में क्या है कि बहुत ज्यादा जो है सोशल सिक्योरिटी की कमी है, वहां सोशल सिक्योरिटी बहुत स्ट्रांग है, इस वजह से लोग नौकरियां भी छोड़ देते हैं, ऐसी कोई ज्यादा परेशानी नहीं होती है।
So in India, the situation is not as dire, but still cause for concern. <coughs> Following the great resignation, the IT and technology sector is hiring an unprecedented rates with the top 5 IT companies hiring around 1.7 lakh people in 2021. Not only are people in the workforce changing jobs, but according to September 2021 survey by Amazon, nearly 51% of job seekers are looking for opportunities in industries where they have little to no experience. याद रखिएगा, ठीक है। अब समझते हैं तो however, 1 year later, as the workforce experienced a collective burnout, individual left their jobs at unprecedented rates, leading to describe the phenomena as the great resignation. अब कितने लोगों ने जॉब छोड़ी है, आइए समझते हैं। तो इन नवंबर 2021 4.5 million workers left their jobs according to US Labor Department. This matched record numbers observed in September and accounted for 3% of the workforce quitting the jobs each month. अब आप देखिएगा तो इनका कहना है कि नवंबर 2021 में अकेले करीब करीब 45 लाख लोगों ने जॉब को छोड़ा है, याद रखिएगा। सो 45 लाख लोगों ने जॉब को छोड़ा है और अगर एवरेज देखा जाए तो 3% लोग हर महीने जॉब छोड़ रहे हैं। तो 45 लाख लोगों ने तो नवंबर 2021 में, याद रखिएगा, ठीक है, according to US Department of Labour estimates indicate that in total 75.5 million people America resigned in 2021। तो जो एस्टिमेट कह रहे हैं कि 2021 में टोटल जो पॉपुलेशन है अमेरिका की, उसमें 75 मिलियन लोगों ने इस्तीफा दिया है। तो करीब करीब 75 मिलियन लोगों ने इस्तीफा दिया है, मतलब आप कह सकते हैं कि करीब 7.5 करोड़ लोग इस्तीफा दे गए हैं अमेरिका में, ठीक है। तो low wage workers were more likely to resign than high paid counterparts, with the sectors more affected including hospitality, healthcare and social assistance and transportation, warehousing and utilities. अब देखिएगा, इन्होंने कहा है जो छोटी सैलरीज वाले लोग हैं वो ज्यादा जॉब छोड़ रहे हैं और खास तौर से जो जॉब छोड़ रहे हैं वो हॉस्पिटैलिटी, जो कि होटल्स वगैरह में काम कर रहे हैं, हेल्थ केयर वर्कर्स जो कि खास तौर से अस्पताल जाना नहीं चाह रहे हैं अपनी जान के खतरों को देखते हुए। तो great resignation has largely been fuelled by burnout, but other factors also include the shift to working from home and the desire to move into a more stable profession. In light of this resignation, the labor market has incentivized companies to offer better benefits and higher salaries. तो भैया उन्होंने जो, अ, अ, अमेरिका का जो लेबर डिपार्टमेंट है उसने कंपनियों से कहा है कि इसको रोकने का सबसे अच्छा तरीका है कि आप जो हैं लोगों को अच्छी सैलरीज दें, इंसेंटिव्स दें और ज्यादा एम्प्लॉय बेनिफिट्स दें, तो फिर लोग काम के लिए रुकेंगे। तो 75 मिलियन लोगों ने जॉब छोड़ी है अमेरिका में 2021 में, जो कि करीब 7.5 करोड़ होता है। और याद रखिएगा अमेरिका की टोटल पॉपुलेशन ही कितनी है, 35 करोड़ है। मतलब आप कह सकते हैं कि टोटल पॉपुलेशन के 20% लोगों ने नौकरी छोड़ दी है भाई साहब, ठीक है। एनीवेज, बहुत बढ़िया, क्या हो गया किशन साहब? सर मेरा एग्जाम अभी क्लियर हुए सेवन सेमेस्टर, क्या हो गया, मैं अभी एग्जाम प्रिपरेशन कर सकता हूँ सर मेरा एग्जाम भी क्लियर हुए सात सेम में, क्या मैं बिल्कुल कर सकते हैं किशन साहब, क्यों नहीं कर सकते, बिल्कुल करिए, ठीक है, हाँ जी। तो ग्रेट रेजिग्नेशन पूछा जा सकता है अमेरिका का, ठीक है। अब आ रहा है ये, ये है बहुत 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 वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बेटा, ऑक्सफैम इंटरनेशनल की रिपोर्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। ये ऑक्सफैम इंटरनेशनल एक इंटरनेशनल बॉडी है और इसकी रिपोर्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। इसकी एक नई रिपोर्ट आई है इनइक्वालिटी पर। अब भैया ये है तुम्हारे एग्जाम में आने वाला क्वेश्चन, मतलब अगले साल जो इस साल जो पेपर होने वाले हैं उनमें आप इस क्वेश्चन को अक्सर देखेंगे, याद रखिएगा। तो Oxfam international report social issues पे आई है इनइक्वालिटी पर, आइए देखते हैं। Oxfam report says over 16 crore more people forced into poverty in two years of pandemic. भाई साहब ये देखिएगा, भाई साहब इस दुनिया की टोटल आबादी इस समय 700 करोड़ से ज्यादा है, कुछ 700 करोड़ कुछ प्लस है। अब याद रखिएगा, तो ऑक्सफैम इंटरनेशनल ने बताया है कि दो साल ऑफ पैंडेमिक में दुनिया में करीब 16 करोड़ लोग और गरीबी रेखा के अंदर घुस गए हैं। तो दुनिया में करीब 16 करोड़ लोग और गरीब हो चुके हैं। भाई साहब क्या बोलूं मैं यार, मतलब ये पैंडेमिक जो है ना वो गरीबों को परेशान कर रहा है, इसमें कोई शक नहीं है, याद रखिएगा, ठीक है। तो recently the Oxfam report title inequality kills, इनकी एक रिपोर्ट है जिसका नाम है inequality kills, was released. The report pointed out a stark income divide worsened by the COVID pandemic globally and in India, याद रखिएगा। तो पहली चीज ये है कि बेटा हमारे दुनिया भर में एक चीज तो है कि दुनिया भर में इनइक्वालिटी ज्यादा हो रही है, मतलब जो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ है वो तो बेहतर है नहीं। मतलब एक कहावत है ना बेटा कि अमीर जो हैं वो और अमीर होते जा रहे हैं और गरीब और गरीब होते जा रहे हैं, ये तो एक जीवन का सत्य है। तो एक तो ये है और इसके वजह से दुनिया में इनइक्वालिटी बढ़ रही है। तो वहां पर उन्होंने एक रिपोर्ट दी है इनइक्वालिटी किल्स, ऑक्सफैम इंटरनेशनल ने, और इन्होंने बताया है कि किस तरह से दो सालों में दुनिया भर में क्या हुआ और भारत में क्या हुआ। तो Oxfam International is a group of independent non governmental organisation form in 1995। It aims to maximize efficiency and achieve greater impact to reduce global poverty and injustice. <clears throat> तो ये एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन। इसकी शुरुआत 1995 में हुई थी ऑक्सफैम इंटरनेशनल की। इसका जो मेन है वो काम वो ये है कि दुनिया में गरीबी को दूर करना है और इनजस्टिस को खत्म करना है, ठीक है। तो ये देखिएगा मैग्नीट्यूड, अब आप देख सकते हैं ये, ये आप देख सकते हैं एक आदमी की उंगली इतने सारे लोगों से भारी है। आप देख रहे हैं ना बेटा, ये, ये इस, इस डायग्राम को देखिए कि एक इंसान की उंगली जो है इतने लोगों पर भारी पड़ रही है, ये इनइक्वालिटी है। तो widening economic, gender and racial inequalities as well as inequality that exist between the countries are tearing the world apart.
The wealth of the world's 10 richest men has doubled since the pandemic began. ये देखिएगा भाई साहब, पहली खबर देखिएगा, इन्होंने कहा कि दुनिया के जो 10 सबसे अमीर लोग हैं उनकी जो संपत्ति है वो डबल हो गई है 2 साल में। तो दुनिया के जो 10 सबसे अमीर लोग हैं, जैसे जेफ बेजोस हैं, एलॉन मस्क टाइप लोग हैं, उनकी जो संपत्ति है वो पिछले 2 साल में डबल हो गई है। पहली खबर। The income of 99% of humanity are worse off because of COVID-19, ठीक है, जबकि 99% लोगों की जो इनकम है वो खराबी हो गई है। Inequality contributes to the death of at least one person every 4 second, और इस इनइक्वालिटी की वजह से हर 4 सेकंड में एक इंसान की मौत हो रही है। तो इस इनइक्वालिटी की वजह से हर 4 सेकंड में एक इंसान की मौत हो रही है, मतलब हर मिनट 15 लोग, या आप कह सकते हैं हर घंटे जो है करीब 15 एक मिनट में, तो एक घंटे में कितने हो गए, करीब 900 लोगों की मौत हो रही है, याद रखिएगा। A COVID continued to ravage India. The country's healthcare budget saw 10% decline from revised estimate of 2020-21. There was a 6% cut in allocation for education. The budgetary, <clears throat> ठीक है, हाँ जी, the budgetary allocation for social security scheme declined from 1.5% total union budget to 0.6. अब देखिए भारत के बारे में देखिए कि एक तो बेटा हमारे देश में कोविड 19 पैंडेमिक हुआ तो हेल्थ केयर का बजट बढ़ना चाहिए, तो उन्होंने कहा कि हेल्थ केयर के बजट में भारत में 10% डिक्लाइन हुआ, तो हेल्थ केयर बजट 10% गिरा है, एजुकेशन का बजट 6% कट हुआ है, और सोशल सिक्योरिटी स्कीम जो पहले 1.5% थी यूनियन बजट का, वो सिर्फ 0.6% रह गई है। तो कटौती हो कहां रही है बेटा, कटौती कहां हो रही है? हेल्थ केयर में हो रही है, एजुकेशन में हो रही है और सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स में हो रही है। मतलब जो गरीब है वही पिसना है, मतलब सरकार की जो पॉलिसीज हैं वो उसमें भैया गरीब ही पिस रहा है और कोई नहीं हो रहा है। According to the report, the income of 84% of households in the country declined in 2021, but the same time the number of Indian billionaires grow from 102 से 142। अब देखिएगा, इन्होंने कहा है कि पिछले 2 सालों में भारत में 84% लोगों की जो इनकम है वो कम हुई है, लेकिन पिछले 2 सालों में भारत में जो पहले बिलियनियर्स 102 थे वो अब 142 हो गए हैं। ठीक है, India has the third highest number of billionaires in the world, just behind China and the US. There is a 39% increase in number of billionaires in India. देखिएगा भाई साहब, तो भारत में 39% इंक्रीज हुआ है नंबर ऑफ बिलियनियर्स में। तो more than 4.6 crore Indians are estimated to have fallen to extreme poverty in 2020. This is nearly half of the global new poor according United Nations. तो भारत में पिछले 2 सालों में करीब करीब 4.6 करोड़ लोग जो हैं गरीबी के अंदर घुस गए हैं। एक्सट्रीम पावर्टी, एक्सट्रीम पावर्टी का मतलब है जहां पर लोगों को रोटी, कपड़ा, मकान, स्वास्थ्य, शिक्षा जैसी बेसिक चीजें भी नहीं मिल रही हैं। I hope it is clear to all of you. जल्दी बताएं, सबको क्लियर है? जरा भाई <coughs> थोड़ा सा पानी पी लिया जाए। जल्दी बताओ यार, मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है? फास्ट।
शेयरिंग होती रहनी चाहिए। <clears throat> नेक्स्ट, अब ये देखिएगा रविदासियाज इन न्यूज, क्या बात है। News number 8, Ravidasiyas social issues, the Ravidasiyas of Punjab. भाई साहब देखो भाई, इस देश में जो है ना, चुनाव में आप कोई भी मांग करिए सब कुछ मान दी जाएँगी, लेकिन आप ये कह दीजिए कि भाई साहब कोविड 19 चल रहा है चुनाव मत कराओ, ये नहीं होगा भाई साहब। हमारे देश में आप सरकार से ये कह दीजिए भैया कोविड 19 फैल रहा है कृपया करके चुनावी रैली मत करिए, वो नहीं हो सकता। लेकिन हां, अगर चुनाव में वोट मिलने की बात हो तो सब कुछ हो सकता है। अब आपको मालूम है कि 14 फरवरी जो वैलेंटाइंस डे भी होता है कुछ लोगों के लिए, एनीवेज, तो 14 फरवरी को बेटा जो है रविदास जयंती है, और रविदास जयंती जो है वो आपको मालूम है बहुत फेमस जयंती होती है रविदास, और उस दिन पंजाब में इलेक्शंस हो रहे हैं। आपको मालूम है कि पंजाब में जो दलित पॉपुलेशन है, शेड्यूल कास्ट पॉपुलेशन है, वो काफी हैवी है, और इस वजह से हजारों लोग जो है रविदास जयंती के दिन ट्राइब जो, जो दलित पॉपुलेशन है पंजाब से वो ट्रैवल करती है। तो पंजाब से बहुत सारी दलित पॉपुलेशन रविदास जयंती पे ट्रैवल करती है, और ट्रैवल करेगी तो वोट नहीं डाल पाएगी, इसलिए भाई साहब इलेक्शन को उस दिन कैंसिल करने की बात कर दी गई है। बहुत बढ़िया, रविदासियास ये देख सकते हैं, the postponement of the assembly elections Punjab to February 20 underlines the importance of Ravidasias community in the state, याद रखिएगा। तो रविदासिया एक कम्युनिटी है, उसके लिए जो है इन्होंने पंजाब में जो इलेक्शन 14 फरवरी को होने थे अब वो 20 फरवरी को होंगे, ठीक है। Several political parties had urged the election commission for a postponement of the earlier date of February 14 would have clashed with Guru Ravidas Jayanti, the annual occasion during which Ravidasias travel to Varanasi in large numbers. तो होता क्या है कि रविदासियास जो कम्युनिटी है उसके लोग बहुत भारी मात्रा में वाराणसी जाते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। Anyways, many of them take special train organized by the Dera, by the Dera uh, Sachkhand Ballan in Jalandhar, the largest Dera of Ravidasias. The Ravidasias are the Dalit community whom the bulk, nearly 12 lakh, live in the Doaba region. The Dera Sachkhand Ballan is the largest Dera with 20 lakh followers worldwide, was founded early 20th century by Baba Sant Peepal Das. Once closely connected with Sikhism, the Dera served these decades-old ties in 2000 announced they would follow the Ravidas religion. The Dera made an announcement on Guru Ravidas Jayanti in Varanasi. Guru Ravidas was a mystic poet, saint of Bhakti movement from 15th, 16th century. Or from 2010, the Dera Sachkhand Ballan started replacing the Guru Granth Sahib with his own Granth, Amrit Bani, carrying 200 hymns of Guru Ravidas, Ravidasia's temples and Gurudwaras.
ठीक है, हाँ जी। तो करीब 12 लाख वोटर्स हैं और 12 लाख वोटर्स भैया बहुत बड़े होते हैं, ठीक है, हाँ जी। तो 12 लाख <coughs> वोटर्स बेटा कम नहीं होते हैं, 12 लाख नहीं कहते ना, एवरी वोट काउंट्स, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए, तो रविदासियास के वजह से जो है आपसे पूछा जा सकता है रविदासियास क्या है, तो ये एक दलित कम्युनिटी है जो कि पंजाब में रहती है, ठीक है। इस तरह से एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। अब देखिएगा देश के मेंटर प्रोग्राम इन न्यूज, आपने सुना होगा कंटेक्स्ट एजुकेशन। तो why the NCPCR sought suspension of Delhi government देश के मेंटर प्रोग्राम, ठीक है, हाँ जी, हाँ जी। अब समझिएगा, अब होता क्या है कि जो दिल्ली सरकार है जिसके सीएम जो है अरविंद केजरीवाल साहब हैं, तो अरविंद केजरीवाल जी ने एक स्कीम शुरू करी थी जिसका नाम था बेटा देश के मेंटर प्रोग्राम। अब होता क्या है कि क्लास 9 से लेकर क्लास 12 के जो बच्चे हैं उनको मेंटरशिप की जरूरत बहुत ज्यादा है। बेटा देखो, कहते हैं ना कि इंसान का जो आ, कहते हैं ना कि जो सबसे इंपॉर्टेंट एज है वो क्लास 9 से 12 के बीच है, जहां पर इंसान का करियर शेप होता है। तो इंसान का करियर जो है वो क्लास 9 से क्लास 12 के बीच ही शेप होता है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है और वहां पर एक मेंटर की जरूरत पड़ती है। अब हमारे देश में हो सकता है कि हर परिवार में माँ बाप इतने पढ़े लिखे ना हो या रिश्तेदार इतने पढ़े लिखे ना हो जो बच्चों को मेंटर कर सकें। तो अरविंद केजरीवाल जी ने एक स्कीम शुरू करी थी देश के मेंटर स्कीम। अब जैसे कि मैं हूं, मैं जाकर के क्या कर सकता हूं, उस पोर्टल पर अपने आप को एज अ मेंटर के तौर पर रजिस्टर कर सकता हूं और क्लास 9 से 12 तक के बच्चों को मैं मेंटरशिप प्रोवाइड कर सकता हूं। लेकिन जो national, national commission for protection of child rights है उसने इस स्कीम को चलाने से मना कर दिया। उसने कहा कि हम स्कीम तब तक नहीं चला सकते जब तक कि 100% सिक्योरिटी की बात ना हो जाए। अब मान लो कि कोई मेंटर स्कीम में जाकर अप्लाई कर दे, पता चला बच्चों को गलत शिक्षा दे रहा है, मान लो भाई बहुत कुछ हो सकता है। अब मैं मेंटर हूं, मैं एक टीचर हूं, मान लो कि मेरे जगह किसी और ने अप्लाई कर दिया, ठीक है, तो हो सकता है बच्चों को गलत शिक्षा भी दे। तो सिक्योरिटी को पॉइंट ऑफ व्यू से जो है इसे national commission for protection of child rights ने मना कर दिया है। तो controversy recently broke out after the National Commission for Protection of Child Rights recommended that the Delhi government suspends its flagship Desh ke mentor program till the time when all the loopholes pertaining to safety of children are overhauled. अब देखें, इन्होंने कहा है कि recommended that the Delhi government suspend its flagship Desh ke mentor program till the time when all the loopholes pertaining to the safety of the children are overhauled. तो उन्होंने कहा है कि जब तक कि बच्चों की सेफ्टी की सारी कंडीशन फुलफिल नहीं होती जब तक सस्पेंड करना है। अब देखिए एक स्टूडेंट है, अब ये सोच रहा है कि इसे इंजीनियरिंग करना है, बिजनेस करना है, आईएएस जान बनना है, फैशन में जाना है, स्पोर्ट्स में जाना है, साइंस में, डिजाइनिंग, तो यहां पर वो मेंटर जो है बच्चे की मदद करता। मुझे काफी अच्छा प्रोग्राम लगा, लेकिन हो सकता है कि इसमें कुछ लूपहोल्स हों, ठीक है। तो the National Commission for Protection of Child Rights आपको मालूम है 2007 में बनाई गई थी under the act of parliament, the Commission for Protection of Child Rights Act, याद रखिएगा।
The program was launched in October 2021 and aimed at connecting students to class 9 to 12 with voluntarily mentors. ठीक है, तो क्लास 9 से 12वीं तक के बच्चों को वॉलंटरी मेंटर से जोड़ता है। ये मतलब वॉलंटरी का मतलब है कि मेंटर्स को पैसे नहीं मिलेंगे। People between the ages of 18 to 35 can sign up be mentors to the app created by team of Delhi Technical University and will be connected with student based on mutual interest. ठीक है, तो अब होता क्या है, एक ऐप बनाई गई थी जिसमें 18 से 35 साल की उम्र के लोग जो हैं मेंटरशिप के लिए अप्लाई कर सकते थे। इस ऐप को दिल्ली टेक्निकल यूनिवर्सिटी ने बनाया था। The mentorship entails regular phone calls for a minimum of 2 months, which can optionally be carried for another 4 months. The idea is the young mentors to guide students through higher education career options, preparing for higher education entrance exam and dealing with the pressure of it. ठीक है, तो लेकिन अब यहाँ पर क्या है कि बच्चों को फोन कॉल के थ्रू जो है मेंटर्स जो है सपोर्ट कर सकते थे, लेकिन अब उसमें कोई लूप होल्स भी हैं। मान लो कि मेंटर जो है वो कुछ गड़बड़ी करते हैं भैया, कोई भी कुछ भरोसा तो है नहीं आजकल किसी भी चीज का। तो इसलिए National Commission for Protection of Child Rights ने कहा है कि जब तक भैया सिस्टम के लूप होल्स दूर नहीं होंगे हम इसे सस्पेंड करना चाहिए। तो इस पर काफी बवाला मच रहा है। ठीक है, और Organisation of Islamic Cooperation in news, 10वीं खबर आ रही है, आपको मालूम है Organisation of Islamic Cooperation OIC के बारे में आपने सुना होगा। ये दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है आफ्टर यूनाइटेड नेशंस। तो यूनाइटेड नेशंस के बाद दुनिया का सबसे बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है ओआईसी। और याद रखिएगा, Iran says diplomats back in Saudi Arabia for OIC post. भैया अब देखिएगा, अभी आपने सुना होगा कुछ दिनों पहले ईरान और सऊदी अरब में काफी भैया जो है भिड़ंत हो गई थी। तो ईरान और सऊदी अरब में भिड़ंत के पीछे कारण क्या था? क्योंकि एक शिया क्लेरिक है, इस्लामिक क्लेरिक है शिया, उनकी जो है बेटा उनको जो है सऊदी अरब में जो है फांसी भी लटका दिया गया था, मतलब उनको एग्जीक्यूट कर दिया गया था। इस चक्कर में तेहरान और बेटा रियाद के बीच में झगड़ा हो गया था। तो सऊदी अरब और ईरान के बीच काफी झगड़ा हुआ था जब एक शिया इस्लामिक क्लेरिक को जो है सऊदी अरब में एग्जीक्यूट कर दिया गया था। लेकिन अब रिश्ते बेहतर हो रहे हैं और ईरान ने अपने डिप्लोमेट्स को ओआईसी पैनल में भेजा है सऊदी अरब, याद रखिएगा। ठीक है, तो ये भी अच्छा क्वेश्चन है। तो after years Iran diplomats return to Saudi Arab to take a post of Islamic Forum. Arrival of Iranian delegate to OIC marks first such diplomatic move between Tehran Riyadh since ties cut in 2016. तो 2016 में आप देख सकते हैं कि रिश्ते खत्म हो गए थे, लेकिन इसके बाद पहली बार जो है वहाँ पर लोग गए हैं, याद रखिएगा। ठीक है, तो it is an international organisation जो 1969 में बनाई गई, कंसिस्टिंग ऑफ 57 मेंबर स्टेट। तो इसके अंदर 57 देश हैं। तो इन 2016 protesters attacked Saudi diplomat mission in Iran after the kingdom executed revered Shiite cleric Nimr al Nimr. याद रखिएगा, तो शिया क्लेरिक थे जिनका नाम था निम्र अल निम्र, इनकी जो है एग्जीक्यूशन पर जो है बवाला मचा था। Riyadh responded at time time cutting ties with Tehran while OIC foreign ministers condemned the violence.
It is the second largest intergovernmental organization of the United Nations. The organization states that if it is collective voice of the Muslim world and works to safeguard the protection of interest of Muslim world in spirit of promoting international peace and harmony. The OIC is a permanent delegation to United Nations, European Union. Permanent Secretariat इसका जद्दा में है और India is not the member of OIC because India does not visualize becoming a member of religious international body due to secular nature. ठीक है, तो इसके अंदर 57 कंट्रीज हैं, हालांकि भारत इसका मेंबर नहीं है क्योंकि India is a secular country, obvious सी बात है, तो India can not be member of a religious community. ठीक है, सो ये हो गई भाई आज की खबरें, कैसी रही सब लोग बताओ यार, और अच्छी लगी हैं तो लाइक बटन एक बार बनता है। फिर अब हम लोग करेंगे प्रैक्टिस क्वेश्चन। कैसी रही खबर, तो क्विक रिवीजन आज देख लीजिए भैया हमारा। Virat Dharmi Hina, Pandit Birju Maharaj, World Economic Forum address, Open Data Week, Shanti Devi, Great Resignation, Oxfam International report, Ravi Dahiya, देश के मेंटर और ऑर्गेनाइजेशन इस्लामिक कॉपरेशन। तो ये आज की 10 खबरें थी जिनको हमने क्विक रिवीजन देखा है। ठीक है, तो 18 जनवरी की आज की ये टॉप खबरें थी। हाँ जी, बहुत अच्छे, शाबाश। Do you all enjoyed the session और नॉट? सबने अच्छा लगा कि नहीं लगा? अब भैया जरा प्रैक्टिस क्वेश्चन भी तो कर लिए जाएं, तो अब जरा प्रैक्टिस क्वेश्चन भी कर लिए जाएं <clears throat> जल्दी से। हाँ जी, you get what you focus on, so focus on what you want. ठीक है, तो आपको वो मिलता है जिस पर आप फोकस करते हैं, तो फोकस उस पर करिए जो आप चाहते हैं। <clears throat> ठीक है, हाँ जी, तो आपको हमेशा वो मिलेगा जिसको आप फोकस करते हैं, तो हमेशा फोकस वो करिए जो आप चाहते हैं। तो अगर आपके सपने में भाई साहब वो भारतीय सेना की शानदार यूनिफॉर्म है और आप खुद को बेटा उस यूनिफॉर्म में देखते हैं, तो बस काम हो गया। ठीक है, हाँ जी, चलो भाई आगे बढ़ते हैं। <clears throat> चलिए, तो Davos agenda recently seen in news related to which of the following organisation? World Economic Forum, World Bank, IMF, none of the above. जल्दी बताओ। सो डावोस एजेंडा किससे जुड़ा हुआ है, जल्दी बताइए फास्ट। ठीक है, हाँ जी, जल्दी बताइए। डावोस एजेंडा 2022, जहां पर हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर साहब ने एक एड्रेस दिया है, ये बेटा डावोस एजेंडा जो है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम से जुड़ा है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की शुरुआत 1971 में हुई थी, बिल्कुल सही है। With reference to the Open Data Week, consider the following. It is an initiative of Niti Aayog. It aims to encourage adoption of open data and promote innovation across Indian urban ecosystem. बहुत बढ़िया। कौन सा स्टेटमेंट सही है जल्दी बताओ। ओपन डेटा वीक जो कि 17 से 21 जनवरी के बीच मनाया जा रहा है, तो ये इनिशिएटिव ऑफ नीति आयोग नहीं है, बिल्कुल गलत है। It is an initiative of Ministry of Housing and Urban Affairs. हाँ जी, ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। Open Data Week, right answer 2 only हो जाएगा। बहुत बढ़िया, शाबाश।
Recently seen in news, Pandit Birju Maharaj was an Kannada film artist, ISRO scientist, Indian athlete, legendary Kathak dancer. हाँ जी, पंडित बिरजू महाराज जिनकी बेटा डेथ हो गई है 83 इयर्स की एज में, याद रखिएगा, he was a very famous legendary Kathak dancer. So he was a legendary Kathak dancer, बिल्कुल सही है। Consider the following statement reference Shanti Devi. She received the prestigious Padam Shri Award in 2021. She was spearheading the voluntary organization Seva Samaj in Odisha. बिल्कुल सही है। <clears throat> तो सेवा समाज इन उड़ीसा को ये वॉलंटरली बढ़ा रही थी ताकि मॉइस्ट वाले एरियाज में जो है पीस को बढ़ावा दिया जा सके, बिल्कुल सही है। बोथ 1 एंड 2, इनकी भी डेथ हो गई है। With reference to the Ravidasias, consider the following, they are the Sikh community. बहुत बढ़िया, क्वेश्चन नंबर 5 को देखिएगा। The Dera Sachkhand Ballan was founded in the early 20th century by Baba Sant Peepal Das. हाँ जी, they are the Sikh community. Question number 5 को देखिएगा, बहुत बढ़िया। तो बेटा ये सिख कम्युनिटी में नहीं आते हैं, याद रखिएगा, ये सही है, B is the right answer, 2 only. Consider the following statement reference to the greater great resignation. In 2021, resignation rates across the US plummeted due to fear of uncertainty caused by pandemic. In India, the IT and technology sector is hiring an unprecedented rates, with the top 5 IT companies hiring around 1.7 lakh people in 2021. <clears throat> कौन सा सही है? क्वेश्चन नंबर 6, ठीक है, हाँ जी, is are correct. Question number 6 को देखिएगा। हम्म, बेटा ये 2020 है शायद, दो, एक सेकंड, क्वेश्चन नंबर 6, एक सेकंड, ग्रेट रेजिग्नेशन, हाँ सॉरी याद आ गया, हाँ जी सॉरी। तो इन 2020, 2021 नहीं 2020 याद रखिएगा, हाँ जी 2020 में रेजिग्नेशन रेट्स, हाँ जी। Consider the following statement reference to Indian Army. The Army has 8 different traits of dogs. Virat, Dermi, Meena were awarded the Chief of Army Staff Commendation. कौन सा सही है? क्वेश्चन नंबर 7, बहुत बढ़िया। क्वेश्चन नंबर 7, क्वेश्चन नंबर 7, हाँ जी जल्दी देखिएगा, आराम से, गलत मत करिएगा बेटा। 8 different traits of dogs, Virat, Dermi and Meena नहीं है, हीना है। Virat, Dermi and Heena, one only is the right answer, 7 का, बहुत बढ़िया। Consider the following statement reference to Desh ke Mentor. The program was launched by Delhi government in 2021 and aimed to connecting students class 9 to 11 voluntary mentors. The mentorship entails regular phone calls for minimum 2 months, which optionally carried for another 4 months. जल्दी बताइए क्वेश्चन नंबर 8, बहुत बढ़िया। क्वेश्चन नंबर 8 को देखिए, बहुत अच्छे। तो the program was launched by Delhi government, ये भी सही है, 9 से क्लास 12 के लिए, बोथ 1 एंड 2, हाँ जी। Organisation of Islamic Cooperation founded in the year 1959, 39, 69, 59, हाँ जी। जल्दी बताइए क्वेश्चन नंबर 9, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन जिसके अंदर टोटल 57 मेंबर्स हैं, ये 1969 में शुरू हुआ। Recently, Oxfam have released a report, Point of Stark Income Divide Worsened by the COVID Pandemic Global India, title Inequality Globally, Inequality Divides, Inequality During Pandemic, Inequality Kills. तो आपको मालूम है इस रिपोर्ट का नाम दिया गया है इनइक्वालिटी किल्स। तो ये हो गया भैया आज का हमारा डन, ठीक है। तो if 10 are correct, perfect focus, understanding and memory, 8 से 9 करेक्ट हैं तो गुड मेमोरी अंडरस्टैंडिंग, 5 से 7 है तो new to new need to watch complete session, और बिलो 5 step to be above 3 groups. हाँ जी, तो अगर दसों सही है तो perfect focus, understanding and memory, 8 से 9 सही है गुड मेमोरी अंडरस्टैंडिंग, 5 से 7 सही है need to watch complete session, और below 5 step up to be in above the 3 groups, याद रखिएगा। बहुत बढ़िया, थैंक यू सो मच। तो ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, इसके साथ जुड़ जाइए अपडेट्स नोटिफिकेशन पीडीएफ के लिए। अनअकैडमी की ऐप अगर अभी तक डाउनलोड नहीं की है फटाफट डाउनलोड कर लीजिए। मेरा बैच शुरू हुआ है, इसको ज्वाइन करने के लिए आप प्लस या आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। बेस्ट जो है वो 12 महीने का होता है। मेरा कोड याद रखिएगा क्यू ए लाइव, आपको मिलेगा 10% का डिस्काउंट। वैसे आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन पे थोड़े ज्यादा फायदे मिलते हैं, जहां पे प्रायोरिटाइज होता है लाइव क्लासेस में आपको और डाउट क्लियरेंस में। ये हमारा प्रैक्टिस बैच चल ही रहा है सुबह 8 बजे से रात 9 बजे तक, जिसमें दिन में 8 क्लासेस ली जा रही हैं। इस सैटरडे को मेगा मैराथन अमित सिसोदिया सर सुबह 8 बजे देखना मत भूलिएगा, ठीक है। थैंक यू। संकेत शानबाग बिल्कुल पढ़ सकते हैं, कोई समस्या नहीं है, ठीक है। Have a nice day and do take care of yourselves. मिलते हैं कल। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Thank you.